आज हम आपको आर्म्ड फोर्स स्पेशल एक्ट के बारे में बताएंगे, जिसमें सेना को शूट करने का अधिकार दिया जाता है, यानी सेना आपकी जान लेने के मकसद से आपको गोली भी मार सकती है। ये एक्ट क्या है, कब लागू हुआ और इसके पीछे के पहलू क्या हैं, इस सब के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। जिस एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया अनाउंस किया जाता है, वहां लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए केंद्र सरकार एक एक्ट का इस्तेमाल करती है। इसे ही आर्म्ड फोर्स स्पेशल एक्ट कहा जाता है। सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन में बने इस एक्ट से आर्म्ड फोर्सेस को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर मिलते हैं, उन्हें लाइसेंस टू शूट का अधिकार मिलता है। यानी कि सेना अगर आपको संदिग्ध गतिविधियों में संलिप्त पाए तो सेना आपकी जान लेने के मकसद से आप पर गोली भी चला सकती है, बिना वारंट के आपको गिरफ्तार कर सकती है, बिना वारंट के आपके घर में घुस सकती है और आपको अरेस्ट कर सकती है। साल दो हज़ार चौदह में मणिपुर की सात विधानसभा क्षेत्रों से इसे हटा लिया गया था, लेकिन बाकी राज्यों में ये अभी भी लागू है। मणिपुर में बहुत ज्यादा गैर कानूनी हत्याएं हुई हैं और इस एक्ट का इस्तेमाल गलत तरीके से भी किया जाता है और सीबीआई ने अपने तथ्यों के आधार पर ये स्थापित किया है कि आर्म्ड फोर्सेस के लोग भी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग में शामिल हैं। मणिपुर में ऐसे बहुत से मामले हुए जिसमें बेकसूर लोगों को बिना कारणवश गोली मार दी जाती है, भले ही वे किसी उग्रवादी संगठन से ना भी जुड़े हों। ऐसे अनेक लोग हैं जो इस तरह की बिना वजह मौत का शिकार हुए हैं। भारत की संसद का एक अधिनियम है जो भारतीय सशस्त्र बलों को अशांत क्षेत्रों में सार्वजनिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए एक विशेष अधिकार प्रदान करता है। अशांत क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार एक बार अशांत घोषित होने के बाद क्षेत्र को कम से कम तीन महीने तक यथास्थिति बनाए रखनी होती है। ऐसा ही एक अधिनियम ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को पारित किया गया, जो उस समय असम के हिस्से नागा पहाड़ियों पर लागू हुआ था। बाद के दशकों में ये एक के बाद एक करके भारत के उत्तर पूर्व में अन्य सात बहन राज्यों में भी फैल गया। वर्तमान में ये असम, नागालैंड, मणिपुर, चोगलोंग, लोगडिंग और तिरप राज्यों में लागू है। अरुणाचल प्रदेश के जिले और असम राज्य की सीमा से लगे अरुणाचल प्रदेश के जिलों के आठ पुलिस स्टेशनों के अधिकार क्षेत्र में आने वाले क्षेत्र में ये उन्नीस सौ तिरासी में पारित हुआ और पंजाब और चंडीगढ़ पर लागू होने के लगभग चौदह साल बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में इसे वापस ले लिया गया। हालांकि इस एक्ट की आलोचना भी की जाती है और कई वर्गों द्वारा इसे मानवाधिकार का उल्लंघन भी कहा जाता है। पी चिदम्बरम और कांग्रेस के सैफुद्दीन सोज जैसे राष्ट्रीय राजनेताओं ने इस एक्ट को रद्द करने की वकालत की है, जबकि अमरिंदर सिंह जैसे कुछ लोग इसके निरसन के खिलाफ हैं। अब आपको बताते हैं कि ये कानून लागू क्यों हुआ था। दरअसल ये अंग्रेजों का एक्ट है और उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होने पर इसे लाया गया था और इस एक्ट के लागू होने के बाद महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू जैसे दिग्गज लोगों को गिरफ्तार किया गया। आजादी के बाद जवाहरलाल नेहरू ने इसे केवल डिस्टर्ब्ड एरिया में लागू रखा और इसे नॉर्थ ईस्ट एरिया में लागू रखा गया, क्योंकि इन जगहों पर उग्रवादियों की गतिविधियां ज्यादा एक्टिव पाई जाती थी। इस एक्ट को कश्मीर और पंजाब में भी लागू किया गया, मगर बाद में 2008 में पंजाब ने इस एक्ट को हटा दिया। इस एक्ट का मकसद राज्य में शांति स्थापित करना और लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखना है। मणिपुर की अगर बात की जाए तो मणिपुर वासियों के लिए ये मुद्दा काफी घिसा पिटा बन चुका है, क्योंकि वहां पर ऐसी असंख्य मौतें इस एक्ट के नाम पर की गई हैं, जिनमें लोगों को गोली मार दी गई ये कहकर कि ये आतंकी और उग्रवादी संगठनों से मिले हुए हैं। हालांकि सच क्या है ये कोई नहीं जानता।